हेलो गाई स्वागते आप सबका कविता के किचन में तो आज मानने वाले हैं पनीर वेच मोमोस तो मोमोस के भी बहुत साथ स्टफिंग्स रहते हैं यह मैंने सिंपल इंग्रिंट से बनाया है आओ बनाना शुरू करते है तो स्टफिंग के लिए आप मान चाहे वो सब्जिया में डाल सकते हैं पर इधर मैंने अधा पट्त गोवी, गाजर ले लिया है और इक सिंपना मश्म ले लिया है सभी, को मैंने बारिक बारिक चौप वेजिटेबल कोटर में ही चौप किया है इधर नहांना आसानी हो जाती है सभी सब्काण को कॉट करने में में henमालों की अग तो मैंने कड़ाय में एक टेबल स्पून ओयल ले लिया है इडर जादा ओयल नहीं लगेगा इडर सबसे पहले हम आदा चमच हिंग डालेगे उसके बाद अडर्ग मिल्ची का पेस्ट डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबी को उसके बाद हम डालेंगे हमारा बारिक पारिक चॉप किया हुआ सबी वेजिस आप वेजिस को कम ज़्यादा कर सकते हो वेजिस को अभी हमें स्लो फ्लेम में ही पकाना है उसके बाद हम स्वाद अनुसा नमक डालेंगे अच्छे से मिक्स करके हमें सिफ दो मिनिट तक ढखके रग देना है हमें सबजिया को पूरी तक तक हम मोमोस का आटा गुन लेगे तो आटे के लिए मैंने 1.5 कब मैडा ले लिया है तो अब मैडे को अच्छे से चन्नी से हमें चान लेला है ताकि कच्रा है वो निकल जाए तो मैंने पूरा नहीं चाना है मैंने थोड़ा सा जो आटा मैडा है मैडा का आटा थोड़ा हुआ है अभी हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम रोटी जैसा आटा गुनेंगे रोटी जैसा सौफ्ट मुलायम हमें आटा गुनना है थोड़ा थोड़ा पानी डालके आटा गुन लो मैंने इधर आदे से भी थोड़ा कम पानी इस्तमाल करके आटा गुनना हुआ है तो और कोई भी मसाला नहीं डालना है क्योंकि मोमोस की जो चटनी रेते हैं थोड़ी स्पाइसी रेती है तो बहुत ज्यादा तीखा हो जाएगा इसलिए अच्छे से मिक्स कर दो हमारा मोमोस का श्रफिंग को आदे को 15 मिनिट हो गया है अभी हमें थोड़ा सा मसल लेना है उसके मैंडे के आटे में थोड़ा सा मसल लो उसके बाद हमें छोटी छोटी रोटिया हमें बेल लेना है रोटी की तरह हमाएं जाड़ा जाड़ा नहीं और जाड़ा पतला नहीं हमें रोटी की तरह गोल गोल शेप में बेल लेना है उसके बाद मैं एक चमच स्टफिंग डाल र करके हमें पूरी गोल पूरी में जिग्जग वाला शेप देना है उसके बाद हमें इसको लॉक करना है तो लॉक करने के लिए थोड़ा सा हमें मोड लेना है इस तरह से तो इस तरह से स्टफिंग भी हमारा बाहर नहीं निकलेगा और हमारा जो मोमो से वो तयार है तो अभी मैं आपको मोमोस का एकड़म क्लोजर लुक दिखाती हूँ तो इधर मैंने गोल पूरी बेल लिया है उसमें स्टफिंग भी भर लेना है और धिरे-धिरे करके जिगजेक वाला जो शेप हमें सभी को देना है और दूसरी हाथ से हमें जिगजेक वाला शेप पकड़ना है आराम से और अभी हमें पूरी जो जिगजेक वाला शेप हमें मोरोणना है ताकि जो श्टफिंग है बार ना निकले और जो एक्स्ट्रा जो बचा हुए थोड़ा सा निकल दो देखो मोमोस तयार है इसी तरह से हम श्रवी मोमोस बना लेंगे देखो तयार है अभी हमें इसको स्टीम कर देना है तो 20-25 मिनिट हो गए है मोमोस अच्छे से पाग गए है बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है इसको पकने में जाड़ा टैम नहीं लगता है अभी हम बारी बारी करके सभी मोमोस को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे थोड़ा सा गरम है तो आराम से निकालना तो मोमोस को मैंने बार निकाल दिया है अभी हम उसका सॉस बना लेंगे तो सॉस के लिए मैंने इधर एक टेबल स्पून सेजवन सॉस ले लिया है उसके साथ मैंने एक टेबल स्पून टॉमेटो केचप हम ले लेंगे उसके साथ साथ हम मैं एक टेबल स्पून मानिश डाल ल के हैं हमें उसको स्प्रैड कर लेना है उसके बाद लंबे-लंबे जो कैबे जाने की पत्ता गोबी है वो भी हम डाल लेंगे उसे ना होटेल जैसा लूक आ जाएगा और अगर आपको थोड़ा ठीका पसन हो तो उसके उपर से थोड़ा सेजवन चटनी डाल लो देखो सेम डाला हुआ है ना प्यास और पत्ता गोबी और स्वास उसमें भी थोड़ा सा स्प्रिंगल कर दो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और पर से थोड़ा सा धन्या से गानिश कर दो बिल्कुल होटेल जैसा टेस्ट लगेगा आप एक बार जरूर ट्राइ किजेगा घर पे इ कि लुड़ा कि लुड़ा थे लुड़ा टेस्ट लुड़ा